हेलो स्टूडेंट, मैं पवन ममोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। आज हम फिजिक्स का चैप्टर 12 एटम परमाणु डिस्कस करेंगे। ये 3 नंबर का ऑब्जेक्टिव चैप्टर है। तो पहला क्वेश्चन इसका लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, चूज अ करेक्ट ऑप्शन, सही विकल्प चुनकर लिखिए। क्वेश्चन है, रदरफोर्ड परमाणु मॉडल के अनुसार परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन क्या करता है? According to the Rutherford atomic model the electron inside the atom, तो क्या स्थिर रहता है, आर स्टेबल, आर सेंट्रलाइज, केंद्र में होता है, परिक्रमा करता है, रिवॉल्व अराउंड द न्यूक्लियस, या इनमें से कोई नहीं। तो आप जानते हैं कि वो जो इलेक्ट्रॉन होता है वो क्या करता है, वो जो न्यूक्लियस होता है उसके अराउंड रिवॉल्व करता है। तो इलेक्ट्रॉन कंटिन्यू रिवॉल्व करता है, तो यहाँ पर आएगा वो परिक्रमा करता है। आंसर सी है, revolves around the nucleus. Next है, परमाणु का आकार निम्न कोटि का होता है। The size of an atom is the following order. तो क्या साइज होता है, जो एटम है उसका साइज होता है ten to the power minus ten metre, या फिर हम इसको राइट कर सकते हैं ten to the power minus eight centimetre. यहीं पर अगर न्यूक्लियस का पूछ ले कि न्यूक्लियस क्या होगा, एटम का तो ये हो गया साइज, अगर न्यूक्लियस का आपको साइज पूछे तो हमारा आंसर है ten to the power minus fifteen metre, या फिर इसी को हम राइट कर सकते हैं ten to the power minus thirteen centimetre. इसी को हम वन फर्मी भी बोल सकते हैं। तो वन फर्मी का ऑर्डर का होता है। यहाँ जो पूछा है आपको एटम का पूछा है साइज, तो एटम का साइज जो है वो होगा C ten to the power minus ten metre. Next question, Bohr के परमाणु मॉडल के अनुसार किसी स्थायी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की जो चाल है वी, मुख्य क्वांटम संख्या एन है, उनमें क्या रिलेशन होता है? According to Bohr's atomic model the speed of an electron is in a stable orbit, Vn is related to the principal quantum number n as follow. तो ये जो वेलोसिटी होती है, स्पीड होती है वीएन, वो इस टाइप से रिलेट होती है होती है एन से, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से, मुख्य क्वांटम संख्या से। जो इलेक्ट्रॉन की चाल है वीएन बराबर सी बटे एन, सी बटे एन, एन क्या है, मुख्य क्वांटम संख्या, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, और वीएन क्या है, इलेक्ट्रॉन की स्पीड है, चाल है। तो ये रिलेशन होता है। इसका आंसर मैंने टिक नहीं किया, पर आप जानते हैं V N is equal to C by N होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। रिडबर्ग नियतांक के पदों में बामर श्रेणी की प्रथम स्पेक्ट्रम रेखा की तरंग संख्या क्या है? The wave number of the first spectrum line of Balmer series in term of Rydberg constant. तो इसका एक फार्मूला है, Nu bar is equal to R H R R into one by N one square minus one by N two square. N one क्या है, एन टू क्या है, तो एन वन है, N is equal to two, क्योंकि बामर के लिए इलेक्ट्रॉन कहाँ आता है, N is equal to two में आता है। एन टू क्या है, तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से आ रहा है, फर्स्ट लाइन बोला है तो फर्स्ट बोला है तो सेकंड में आएगा, कहाँ से आएगा, थर्ड से, थर्ड से आएगा तो एन वन की वैल्यू कितनी होगी, टू होगी, और एन टू की वैल्यू कितनी होगी, एन वन की वैल्यू कितनी होगी, टू होगी, और एन टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री। बस वैल्यू पुट करो तो nu bar is equal to R one by two का square four minus one by nine का ये थ्री का स्क्वायर नाइन, इसको सॉल्व कर लेते हैं। नीचे आ जाएगा मल्टीप्लाई में थर्टी सिक्स, यहाँ आ जाएगा नाइन, नाइन माइनस फोर, तो हमको मिल जाएगा five R by thirty six. तो ये है C right answer. Next, hydrogen परमाणु निम्न अवस्था से n is equal to चार उत्तेजित अवस्था में होता है तो प्रक्षेपित स्पेक्ट्रमी रेखाओं की संख्या। हाइड्रोजन एटम जो है एक्साइटमेंट, एक्साइटेड होकर ground state to n is equal to four में जाता है, तो n is equal to four में है, आपसे पूछा है कि वो जब फोर से ट्रेवल करेगा तो नंबर ऑफ लाइंस कितनी होगी। तो नंबर ऑफ लाइंस जो है उसका जो फार्मूला है वो फार्मूला है n into n minus one by two. N की वैल्यू फोर है, minus one three divide by two cancel out, two into three six. तो नंबर ऑफ लाइंस कितनी होगी, सिक्स होगी। बोर त्रिज्या का मान क्या होता है, value of Bohr radius is, Bohr की जो रेडियस होती है वो होती है जीरो पॉइंट फाइव थ्री एंगस्ट्रॉम, और इसको अगर हम कन्वर्ट करना चाहें तो zero point five three into ten to the power minus ten metre R, इसमें आ जाएगा, ये पॉइंट को आगे ले आते हैं तो five point three into ten to the power minus eleven metre, तो five point three into ten to the power minus eleven metre right answer होगा। रिडबर्ग नियतांक कांस्टेंट जो है, रिडबर्ग कांस्टेंट are का मान कितना होता है, what is the value of Rydberg constant. तो रिडबर्ग कांस्टेंट की वैल्यू एक तो ये बताई हमने one point zero nine seven into ten to the power minus seven, और सेंटीमीटर में पूछे, सॉरी माइनस लिखा है प्लस वाली आएगी, one point zero nine seven into ten to the power seven metre, और अगर सेंटीमीटर में पूछे तो फाइव आएगा। नेक्स्ट, बोर मॉडल के अनुसार प्रथम कक्षा में फर्स्ट ऑर्बिट में वेलोसिटी ऑफ या स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन कितनी होती है। तो स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो जो लाइट की वेलोसिटी है, स्पीड है, उसमें अगर हम 137 से डिवाइड कर दे तो हमको मिल जाएगी स्पीड ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो v is equal to c by one thirty seven, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा c by one thirty seven.
नेक्स्ट, परमाणु में इलेक्ट्रॉन की कक्षा की त्रिज्या बढ़ने पर उसकी ऊर्जा का क्या होता है? देखिए ये न्यूक्लियस होता है, जैसे जैसे रेडियस इंक्रीज होगा, मतलब हम n is equal to one to n is equal to three four five six seven की ओर मूव कर रहे हैं। यहाँ पर एनर्जी आपको पता होना चाहिए, हाइड्रोजन के लिए बात करें तो minus thirteen point six electron volt होती है, यहाँ पर minus three point four electron volt, minus one point five one electron volt होती है कुछ, तो इतनी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी होती है। अगर हम देखें तो मूव करने पर एनर्जी क्या हो रहा है, वैल्यू तो डिक्रीज हो रही है लेकिन सब माइनस में। तो हम बोलेंगे कि अगर हम nucleus to one two three four five nucleus to shell में जाते हैं तो एनर्जी जो है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो रेडाई इंक्रीज होने पर क्या होगा, ये जो एनर्जी है वो भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है परमाणु होता है, एटम कैसा होता है? आप जानते हैं जित एटम जो है वो न्यूट्रल होता है, तो कोई चार्ज नहीं होता। क्यों? क्योंकि इसमें जितना पॉजिटिव चार्ज होता है सेम नेगेटिव चार्ज होता है। तो न्यूट्रल जो है, न्यूट्रल बोल रहा हूँ सॉरी, एटम जो है वो न्यूट्रल होता है। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चलिए अल्फा कण, अल्फा कण का एक एक्सपेरिमेंट है जीएम काउंटर वाला, तो उसमें जो अल्फा पार्टिकल है उसकी एनर्जी कितनी यूज की गई थी, तो आपसे यही पूछा है, तो ये वैल्यू याद रखना है 5.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 5.5 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतनी एनर्जी यूज की गई है जीएम काउंटर में अल्फा पार्टिकल की। रदरफोर्ड मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा, according to Rutherford model the total energy of an electron is कैसी होगी, पॉजिटिव नेगेटिव? तो हमारा राइट आंसर होगा नेगेटिव होगी, ऋणात्मक होगी, क्योंकि अगर धनात्मक एनर्जी है तो, तो इलेक्ट्रॉन बाहर चले जाएगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं जाता, वहीं रोटेट होता है। तो इसका मतलब है कि वो बंधा हुआ है, बंधित है, मतलब उसकी बॉन्डिंग एनर्जी नेगेटिव होगी। हाइड्रोजन के दृश्य भाग में स्पेक्ट्रमी श्रेणी में सर्वप्रथम किसने देखा? The spectrum range in the visible part of hydrogen was first observed by Balmer. तो याद रखेंगे ये बामर जो है उन्होंने सबसे पहले स्पेक्ट्रम देखा था और वो विजिबल में था। तो विजिबल में जो देखा गया वो बामर के थ्रू था। तो आपसे ये भी पूछते कि बामर जो विजिबल सीरीज जो है वो किसके है, किस स्पेक्ट्रम में है, तो बामर सीरीज में, याद रखेंगे। रिडबर्ग कांस्टेंट अभी बताया था मैंने 1.097 into ten to the power seven in the form of metre inverse और 1.097 into ten to the power five in the form of centimetre inverse. Next question, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर उन कक्षाओं में परिक्रमण करता है जिसके लिए उसका कोणीय संवेग, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो वहाँ पर क्या कर सकता है, रोटेट कर सकता है, रिवॉल्व कर सकता है, जिसके लिए उसका वो जो एंगुलर मोमेंटम है एम वी आर वो होना चाहिए एच अपॉन टू पाई का इंटीग्रल मल्टीपल, इंटीजर होना चाहिए मल्टीपल। तो हम यहाँ पर बोलेंगे H upon two pi value होना चाहिए multiple of H upon two pi, तो उसका कक्षीय कोणीय संवेग एच बटे टू पाई का पूर्ण गुणक होना चाहिए। हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा, हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा का मीनिंग है कि ये न्यूक्लियस है, ये फर्स्ट सेल है और इसमें इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, इसको बाहर निकालना है तो कितनी एनर्जी लगेगी, तो यहाँ पर एनर्जी होती है minus thirteen point six electron volt, और इसको बाहर ले जाना है तो इसको इतनी एनर्जी प्लस में दे दीजिए, ये बाहर कर चले जाएगा। तो आयनन ऊर्जा, आयनन एंथैल्पी माइनस ये थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। नेक्स्ट है हाइड्रोजन परमाणु को प्रथम उत्तेजित अवस्था में, अगर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट की बात करें तो चलिए समझते हैं। ये हमारा न्यूक्लियस है, ये फर्स्ट सेल है, ये सेकंड सेल है, ये थर्ड सेल है। ये n is equal to one है और यहाँ पर एनर्जी रिक्वायर होती है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स। ये n is equal to two है और यहाँ माइनस थ्री पॉइंट फोर। हम सब बात कर रहे हैं केवल हाइड्रोजन के लिए। N is equal to three, यहाँ पर होगी minus one point one electron volt. तो ये सब इलेक्ट्रॉन वोल्ट में एनर्जी। अगर आपसे पूछते फर्स्ट सेल में एनर्जी कितनी रिक्वायर है तो हमारा आंसर होगा माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स। लेकिन फर्स्ट सेल नहीं बोला बेटा, क्या बोला, फर्स्ट एक्साइटमेंट स्टेट। कहाँ गया फर्स्ट एक्साइटमेंट स्टेट? तो फर्स्ट एक्साइटमेंट स्टेट का मीनिंग क्या है, यहाँ पर था, यहाँ से फर्स्ट कहाँ जा सकता है, n is equal to two में। फर्स्ट एक्साइटमेंट स्टेट का मीनिंग है n is equal to two की एनर्जी कितनी होती है, तो कितनी होती है minus three point four electron volt. तो minus three point four electron volt first excitement energy होती है, याद रखेंगे, इसको गलत नहीं करना अगर आए तो। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, sorry, answer in one word. पहला क्वेश्चन, किसी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऋणात्मक ऊर्जा का क्या मीनिंग है? अगर नेगेटिव एनर्जी है तो इसका मीनिंग क्या है? नेगेटिव एनर्जी केवल ये शो करती है कि ये जो न्यूक्लियस है और जो इलेक्ट्रॉन है इनके बीच बॉन्डिंग है, bonding between electron and neutron. तो याद रखेंगे bonding between electron and nucleus, याद रखेंगे। तो नाभिक और इलेक्ट्रॉन के बीच क्या है, बंध है, बंधे हुए दोनों, ये ऋणात्मक ऊर्जा का मतलब है। यदि परमाणु के अंदर अगर हमारा जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसा हो जाए, स्टेबल हो जाए, तो न्यूक्लियस क्या उसको छोड़ने वाला है? ये रुका हुआ है इलेक्ट्रॉन, न्यूक्लियस उस पर अट्रैक्शन लगाएगा, अपने अंदर संभालेगा, टोटल चार्ज जीरो हो जाएगा, धीरे धीरे एटम डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो क्या होगा, आपसे पूछा है क्या होगा, तो एटम क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय।
Atom will be destroy, याद रखेंगे। परमाणु जो है नष्ट हो जाएगा, परमाणु धीरे धीरे नष्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाभिक पर कौन सा आवेश होता है? आप जानते हैं नाभिक न्यूक्लियस जो है उसमें कौन होता है? प्रोटॉन होते हैं। न्यूक्लियस को मैं बार बार प्रोटॉन से पॉजिटिव चार्ज से बना बता रहा हूँ, तो इस पर कौन सा चार्ज होता है? पॉजिटिव चार्ज होता है, धन आवेश होता है, तो याद रखेंगे क्योंकि इसमें कौन होता है? प्रोटॉन। तो न्यूक्लियस में प्रोटॉन एग्जिस्ट करते हैं इसलिए धन आवेश होता है। बोर की त्रिज्या क्या है? तो बोर की त्रिज्या क्या होती है? बोर बात कर रहा है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की, ये उसका न्यूक्लियस है और यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, ये क्या है? फर्स्ट सेल का इलेक्ट्रॉन। तो हाइड्रोजन का electron, electron of hydrogen to nucleus, दोनों के बीच का डिस्टेंस है। हम ये बोल सकते हैं distance between, it is a distance between nucleus and electron of hydrogen atom. Hydrogen परमाणु के स्पेक्ट्रम में बामर श्रेणी कब मिलेगी? तो बामर सीरीज की जो लाइंस है वो कब मिलेगी हमको हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में? तो आप जानते हैं अगर इलेक्ट्रॉन कहीं से भी मूव करके कहाँ आएगा, n is equal to two में, n is equal to two में मूवमेंट करता है तो हमको बामर सीरीज मिलेगी। किसी परमाणु के नाभिक की त्रिज्या, न्यूक्लियस की ऑर्डर क्या होता है रेडियस का, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ten to the power minus fifteen metre या फिर ten to the power minus thirteen centimetre या फिर वन फर्मी, ये ऑर्डर होता है। Ten to the power minus fifteen metre order होता है इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस का। परमाणु का आकार, अगर आपसे एटम का ऑर्डर पूछ लिया तो अभी बताया मैंने ten to the power minus ten metre या फिर ten to the power minus eight centimetre. कौन सा पार्टिकल अनस्टेबल है? तो जिस पर चार्ज नहीं है वो अनस्टेबल है। अल्फा पार्टिकल पर चार्ज होता है, बीटा पर होता है, प्रोटॉन पर होता है, न्यूट्रॉन पर नहीं होता, तो न्यूट्रॉन इज ए अनस्टेबल। तो याद रखेंगे न्यूट्रॉन जो है वो कैसा होता है? अनस्टेबल होता है। आप जानते होंगे न्यूट्रॉन की डिस्कवरी जेम्स चैडविक ने की है। हाइड्रोजन परमाणु के आयनन ऊर्जा कितनी होती है बता दी मैंने, 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है। इतनी एनर्जी दे दे तो इलेक्ट्रॉन बाहर चले जाएगा क्योंकि फर्स्ट सेल में इतनी एनर्जी होती है। अल्फा पार्टिकल क्या है? What is alpha particle? तो हीलियम का जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस ऑफ हीलियम याद रखेंगे, जिसको हम इस टाइप से डोनेट करते, ये होता है अल्फा पार्टिकल।
हीलियम का जो नाभिक है, हीलियम का नाभिक, उसे कहा जाता है अल्फा कण। मैच द कॉलम है, फर्स्ट है बोर का रेडियस, सेकंड है एन नंबर में एनर्जी, रिडबर्ग कांस्टेंट, वेलोसिटी और एंगुलर मोमेंटम। एंगुलर मोमेंटम हम इजीली फाइंड कर सकते हैं, ये हमारा सी है, थोड़ा सा इधर मूव कर गया, तो एंगुलर मोमेंटम जो है वो ये होगा N H upon two pi, तो ये तो हो जाएगा फिफ्थ का राइट आंसर, फिफ्थ का आंसर होगा, ठीक है। बोर का रेडाई, बोर का रेडाई जो है वो कौन सा होगा, ये होगा एच स्क्वायर ई स्क्वायर, याद रखेंगे। तो ये होगा बोर का रेडाई। ई एन एनर्जी जो होती है उसमें ई टू दी पावर फोर और एच टू दी पावर टू होता है, एन स्क्वायर होता है, तो ये हो जाएगा एनर्जी के लिए। फार्मूले आपको थोड़ा से याद रखने पड़ेंगे। रिडबर्ग कांस्टेंट की बात करते हैं तो इन दोनों में रिडबर्ग कांस्टेंट जो है वो कौन सा होगा, तो रिडबर्ग कांस्टेंट हो जाएगा ये, ये किसका है, थर्ड का, और जो बचा है वी एन ये हो जाएगा फोर्थ का। तो ये फार्मूला बेस्ड मैच द कॉलम था, आपको इस थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। तो आज की हमारी class कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन ज़रूर लिखें। हमारे चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें और आपके दोस्तों तक वीडियो को शेयर करके पहुंचाएं ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। थैंक्स।